दोस्तों इस वीडियो में आप लोग जानने वाले हो eosinophilia और monocytes के बारे में, यानी कि इन दोनों का काम क्या होता है हमारे शरीर में, कौन से ऐसे रीजन आता है जिससे ये कम या ज़्यादा यानी कि हाई और लो हो जाता है। तो चैनल पे जो भी पहली बार आए हो चैनल को जरूर subscribe करना और वीडियो को लाइक जरूर करना। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इस वीडियो में eosinophil के बारे में। दोस्तों जो eosinophil होता है ना, ये हमारे शरीर में एलर्जी और पैरासाइटिक इन्फेक्शन से हमारे शरीर को बचाता है, ये उनसे फाइट करता है। लेकिन किसी कारणवश अगर शरीर में हमारे ये आ जाते हैं तो उस टाइम पे जो eosinophil का जो रेंज होता है अपने नॉर्मल रेंज से हाई हो जाता है। जहाँ तक इसके नॉर्मल रेंजेस होते हैं दोस्तों, ये वन से लेके सिक्स परसेंटेज तक हमारे शरीर में होता है। लेकिन जब आ, कोई पैरासाइटिक इन्फेक्शन या एलर्जी रिएक्शन अगर होता है तो इसके रेंज हाई हो जाता है। लेकिन उसमें से कौन-कौन से ऐसे रीजन होते हैं जिसको वजह से ये मोस्टली हमारे शरीर में हाई देखने को मिलता है। तो दोस्तों जब कभी भी किसी पेशेंट को अगर अस्थमा होता है, यानी कि अस्थमा अगर किसी पेशेंट को हो जाता है तो उस कंडीशन में आप देखोगे जो eosinophilia होता है उसके हाई होने के चांसेस बने रहते हैं। अगर किसी को एक्जिमा हुआ है, एक्जिमा मतलब कि स्किन डिसीज हुआ है या शरीर पे या स्किन पे आप कभी भी देखते हो छोटे छोटे रेड रेड दाने पड़ जाते हैं, उसको एक्जिमा बोलते हैं। तो उस कंडीशन में जो eosinophil होता है वो अपने नॉर्मल रेंज से हाई देखने को मिल जाता है। और उसके बाद से दोस्तों अगर किसी को हैज फीवर हुआ है, हैज फीवर मतलब कि किसी को अगर एलर्जिक डिसीज है पहले से या पिछले एक हफ्ते से या दस दिनों से चल रहा है, उस कंडीशन में जो आप eosinophilia होगा दोस्तों उसके जो रेंजेस होते हैं वो अपने नॉर्मल रेंज से हाई देखने को मिल जाते हैं। अगर किसी पेशेंट को ल्यूकेमिया हुआ है, ल्यूकेमिया यानी कि कैंसर हुआ है, तो उस कंडीशन में कभी-कभी जो eosinophil होते हैं उसके हाई होने के रीजन हो जाते हैं। लेकिन कौन से ऐसे कारण होते हैं जिसकी वजह से ये लो भी होता है। लो की कंडीशन जो होती है दोस्तों बहुत कम कंडीशन में से देखने को मिलता है जहाँ पे eosinophil किसी का लो जाता है। लेकिन उसके रीजन क्या होते हैं, अगर किसी को एल्कोहल इंटॉक्सिकेशन होता है तो उस कंडीशन में जो eosinophil होता है वो लो देखने को मिलता है, लेकिन बहुत कम कंडीशन में से होता है। कोई अगर ज़्यादा मात्रा में स्टेरॉइड लेता है तो उसकी वजह से भी ये eosinophil लो होता है, लेकिन ये भी बहुत कम मात्रा में देखने को मिलता है। तो ये होता है सारे eosinophil के काम हमारे शरीर में कम या ज़्यादा होने के रीजन होते हैं। अब हम बात करेंगे monocytes के बारे में, यानी कि monocytes का काम क्या होता है, ये कौन से ऐसे चीज़ होते हैं जिसकी वजह से हमारे शरीर में फाइट करता है। तो जो दोस्तों मोनोसाइट जो होता है ना, ये बैक्टीरिया, वायरस और फंगी इनसे फाइट करता है और हमारे शरीर को सुरक्षा करने का काम करता है। लेकिन अगर ये शरीर में बढ़ जाते हैं तो ये उनसे फाइट करता है। और जहाँ तक इसके नॉर्मल रेंजेस की बात करें तो ये दो से लेकर दस परसेंट इसके नॉर्मल रेंज होते हैं। लेकिन जब हमारे शरीर में बैक्टीरिया, फंगी या वायरस अगर आ जाते हैं तो उस कंडीशन में जो इसके रेंज होते हैं वो अपने आप हाई हो जाता है, यानी कि दस के ऊपर हो जाता है। और जब ये रेंज अपने रेंज से हाई होता है, यानी टेन के ऊपर जाता है, तो उसको हम बोलते हैं मोनोसाइटोसिस, यानी कि मोनोसाइट अपने नॉर्मल रेंज से हाई हो गया है। तो हाई होने का जो रीजन होता है वो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि बैक्टीरिया हो, वायरल हो या फंगी हो, उस कंडीशन में जो monocytes होते हैं वो हाई हो जाते हैं। लेकिन अगर स्ट्रेस है, किसी को हाई स्ट्रेस है, तो उस कंडीशन में मोनोसाइट हाई हो जाते हैं। ल्यूकेमिया अगर किसी को हुआ है तो उस कंडीशन में जो मोनोसाइट के रेंजेस होंगे वो आपको हाई देखने को मिल जाएंगे। लेकिन लो कब होता है? लो कंडीशन बहुत कम होता है, लेकिन उस टाइम अगर किसी पेशेंट को केमोथेरेपी अगर दिया जा रहा है तो केमोथेरेपी के अवस्था में किसी भी पेशेंट का जो monocytes होता है वो लो हो जाता है अपने नॉर्मल रेंज से, यानी दो से भी नीचे चला जाता है। तो ये बहुत कम कंडीशन होता है, लेकिन होता है ऐसा जरूर। तो ये इस वीडियो में आपको ये बताने वाला था कि eosinophil और मोनोसाइट के काम क्या होते हैं और उसके कम या ज़्यादा होने से रीजन क्या होता है। एक और बात बता दूँ आपको मैं कि जो eosinophil होता है अगर नॉर्मल रेंज से अपने हाई जाता है, यानी सिक्स परसेंट से अगर हाई जाता है eosinophil, तो उसको हम बोलते हैं eosinophilia, यानी कि ये उसका मार्फोलॉजी होता है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो पसंद आया तो उसको लाइक शेयर जरूर करना और ऐसे ही सपोर्ट बनाए रहो। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।